आज हम आपको 14, 15 और 16 अप्रेल को शुभी योग के बारे में बताने वाले हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि समय के साथ हमारे जीवन में कई बड़े बड़ाव आते जाते रहते हैं जोतिश की माने तो ग्रहों की चाल परिवर्तन के कारण इनराशियों के कॉंडली में अब शुभी योग बन रहा है खास तोर पर आपको शिक्षा के छेतर में व्यापार के छेतर में अपाल सफलता मिलने के यूग बन रही है नया वाहन आप खरीज सकते हैं वहीं परिवार में सुख स्रमध्धी एवं खुश अहाली भी आपके जरूर आएगी लक्ष ध्यान में रखकर प्रितन करने से सफलता जरूर मिलेगी व्यापार एवं शिक्षा के छेतर में आपको बहुत कुछ आसिल हो जाएगा वहीं रुका हुआ पैसा आपको वापस मिलेगा बिजनिस में आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है आपके खुद के चाहने वाले आपके अपने लोग ही आपको धोका दे सकते हैं वहीं बात की जाए उधार दिया हुआ पैसा आपको वापस मिलेगा धनलाव होने के प्रवल योग बन रहे हैं आपकी बनाई के योजना आपके अनुसार पूरी होंगी पारिवारिक मोर्चे पर कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है वहीं व्यवसाइक लक्षों को हासल करने के लिए संसाधनों को जुटाने में आप सफल रहेंगे आपका आफिस के व्यक्तियों के साथ अच्छा तालमेल बना रहेगा दामपत जीवन में खुश हाली आएगी सफलता के कई नए अवसर आपको आसानी के साथ प्राप्त हो जाएंगे सेहत आपकी बिलकुल फिट रहने वाली है नौकरी में काम्यावी भी आपको जरूर मिलेगी तो आइए जानते हैं आखर कौन सी हैं वो राशियां वो राशी हैं करक, मकर और कुम्भराशी नेक्स्ट नाइन स्प्रिच्छल से आकाश की रिपॉर्ट